हैं।
हम आप सभी से अनुरोध है, आप विराजिए, आप बिल्कुल हमारे बीच में।
आभार।
हाँ हाँ थोड़े बैठिए, बिल्कुल ठीक है। हमारे बीच में मोदी जी के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर, जी बिल्कुल सर, हमारे बीच में स्वागत की श्रृंखला को मैं प्रारंभ करना चाहूंगा। हमारे बीच में जो स्वागत, ठीक है।
मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। भाई पीछे जो रोड पर खड़े हैं, ईश्वर आ जाए, बड़ा मैदान है पीछे, पीछे से सारे लोगों को ईश्वर ले लो जरा। जहां पेंडल कट ऑफ करा है वो सारे लोग ईश्वर आ जाए। मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की। आज मंच पर उपस्थित श्रीमान श्रवण सिंह राव जी, भारतीय जनता पार्टी के हरियाणा के नेता, पूर्व उप मुख्यमंत्री श्री कुलदीप बिश्नोई जी, हमारे सटे हुए गुजरात के सांसद परबत भाई पटेल जी, जीतराम बटवाल जी, प्रवीण भाई माली जी, सलभमणि त्रिपाठी जी, मावजी भाई देसाई, श्री राजेश राणा, और आज अल्पेश ठाकोर भी आए हैं, हमारे विधायक हैं। और आज जिनको जिताने के लिए मैं आया हूं, श्री नारायण सिंह देवल जी, जोर से ताली बजाइए नारायण सिंह के लिए। और आज की सभा में दूर दूर तक जहां तक नजर पड़े मुंड ही मुंड दिखाई पड़ते हैं। आए हुए प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं, आप सभी को प्रणाम। और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों को भी नमस्कार। मित्रों, सबसे पहले मैं राजेश्वर भगवान, पातालेश्वर महादेव, खोड़ेश्वर महादेव और चामुंडा माता को प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। भैया आप जरा पीछे आ जाओ। और जब मैं Raniwara में आया हूं तब आपका जीरा और आपकी मूंगफली पूरा गुजरात याद कर कर मजे से खा रहा है भाई। तो Raniwara के किसानों को गुजरात की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद और प्यार।
भाई Raniwara वालों, मुझे लंबा नहीं कहना है, अभी दो कार्यक्रम है और फिर दिल्ली जाना है। मैं सीधी बात करता हूं, अभी दीपावली थी, सबने मनाई या नहीं मनाई? अरे जोर से बोलो, मनाई या नहीं मनाई? फटाके जलाए? मगर इस बार तीन दीपावली मनानी है। अरे ताली बजा रहे हो, पूछो तो सही भैया, क्यों मनानी है? मैं बता दूं, देखो एक दीपावली आपने मनाई, बरोबर है। दूसरी दीपावली तीन दिसंबर को भाजपा सरकार बनाकर मनानी है, मनाओगे? और तीसरी दीपावली, ये बीच में पर्दा लगाया है ना, ये उठवा लो जरा, निकला दो, कार्यकर्ता निकाल लेंगे। पीछे सफेद पर्दा लगाया है ना, होर्डिंग निकाल दो ना। मगर भाई ये होर्डिंग जो बीच में लगा है निकाल दो, काफी लोग खड़े हैं वहां। ये होर्डिंग धीरे से निकाल दो, पीछे कार्यकर्ता। ये होर्डिंग जो लगे हैं निकाल दो भैया, कुछ कार्यकर्ता जाए पीछे। और तीसरी दीपावली दो हो गए, एक दीपावली गई, तीसरी तीन दिसंबर, दूसरी तीन दिसंबर और तीसरी बाईस जनवरी को जब राम लल्ला का प्राण प्रतिष्ठा हो तब मनानी। मुझे बताओ Raniwara वालों, अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था? जोर से बोलो, बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था? एक कांग्रेस पार्टी सत्तर सत्तर साल से राम मंदिर को लटका रही थी, अटका रही थी, भटका रही थी। मोदी जी ने, भैया तुम सुनो जरा, या तो यहां आ जाओ। मोदी जी ने दो हज़ार उन्नीस में राम मंदिर का भूमि पूजन कर दिया। अबे राहुल बाबा है ना, राहुल बाबा दो हज़ार चौदह से उन्नीस मुझे बहुत परेशान किए। मैं पार्टी का अध्यक्ष था, हर रोज ताने लगाते थे भाई, हर रोज माताओं बहनों हर रोज ताने लगाते थे, कहते थे मंदिर वहीं बनाएंगे, तिथि नहीं बताएंगे। अब मैं Raniwara में आया हूं, Raniwara के भाइयों बहनों माताओं के सामने राहुल बाबा कान खोलकर सुन लो, बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट पर रामलला का प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है।
सत्तर साल से, सत्तर साल से कांग्रेस पार्टी ने इसको रोक कर रखा था। मोदी जी ने साढ़े पांच सौ साल से टूटे हुए मंदिर को, बाबर ने तोड़े हुए मंदिर को फिर से बनाकर रामलला को भव्य मंदिर में बिठाने का काम किया। मोदी जी ने, मोदी जी ने हमेशा हिंदू संस्कृति को बढ़ाया है। न केवल, न केवल राम मंदिर, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर औरंगजेब तोड़ कर गया था, तब से नहीं बना। मोदी जी ने काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर बनाकर काशी विश्वनाथ को पुनः प्रतिष्ठित करने का काम। सोमनाथ का मंदिर वो भी सुवर्ण का बन रहा है। बद्री धाम, केदार धाम, विंध्यवासिनी मंदिर, ये सारा फिर से नए सिरे से बनाने का काम हमारे देश के नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। माताओं, भाइयों, बहनों, मोदी जी ने तिरंगे को चंद्रयान के साथ चंद्रमा पर भेजने का काम मोदी जी ने किया है। मोदी जी ने देश को समृद्ध बनाने का काम किया। हमारी अर्थव्यवस्था ग्यारहवें नंबर पर थी, मोदी जी ने ग्यारहवें नंबर से पांचवें नंबर पर लाने का काम किया है। राजपथ को अंग्रेजों की निशानी ऐसे राजपथ का नाम बदलकर नया कर्तव्य पथ बनाने का काम मोदी जी ने किया है। मोदी जी ने नई पार्लियामेंट बनाने का काम किया है और पार्लियामेंट में पहला बिल माताओं बहनों को तैतीस प्रतिशत आरक्षण देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। और इन गहलोत जी ने क्या किया? मोदी जी ने चंद्रमा पर जहां चंद्रयान पहुंचा उस पॉइंट का नाम शिव और शक्ति के नाम से शिव शक्ति पॉइंट रखा। महिला शक्ति का सम्मान किया, माताओं का सम्मान किया।
33% आरक्षण दिया और गहलोत जी के राज में 5 साल में माताओं के साथ दुर्व्यवहार के 11 लाख मुकदमे दर्ज हुए हैं। हर रोज 22 बलात्कार की घटनाएं गहलोत शासन में हुई है। प्रतापगढ़ की घटना ने पूरी मानवता को शर्मसार किया। भीलवाड़ा में बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ। जामवा रामगढ़ में शिक्षिका को जिंदा जला दिया। अलवर में दुष्कर्म के बाद माता को रोड पर फेंक दिया। स्टैंप पेपर पर बिटियाओं को बेचने का काम गहलोत जी आपकी सरकार में होता है। शर्म करो, शर्म करो। जो अपनी माताओं बहनों का, माताओं बहनों का सम्मान नहीं कर सकते, उनको शासन पर रहने का अधिकार नहीं। मैं आज Raniwara वालों को मोदी जी की गारंटी देने आया हूं। Rajasthan में भाजपा सरकार बना दो, पूरे देश में सबसे सुरक्षित मातृशक्ति हमारे Rajasthan में होगी। ये मोदी जी का वादा है। ये कांग्रेस पार्टी तुष्टिकरण की पराकाष्ठा करी। गहलोत जी वोट बैंक की राजनीति के लिए तुष्टिकरण करते हैं। उदयपुर में दिन दहाड़े कन्हैयालाल तेली को मार दिया जाता है। झालावाड़ में कृष्णा, कृष्णा मालवी, वाल्मीकि की पीट पीट कर हत्या कर दी जाती है। रतनपुर में, चित्तौड़गढ़ में रतन सोनी की हत्या की दी जाती है। और छबड़ा, भीलवाड़ा, करौली, जोधपुर, चित्तौड़गढ़, नोहर, मेवात, मालपुर और जयपुर में कौमी दंगे होते हैं। इनसे कोई नहीं डरता भाई, कोई नहीं डरता। हमारे पास गुजरात में चले जाइए, किसी की हिम्मत नहीं है कौमी दंगे करने की, किसी की हिम्मत नहीं, क्योंकि हम Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ता हैं। तुष्टिकरण की राजनीति के लिए कभी भी, कभी भी कानून और व्यवस्था को ताक पर नहीं करते हैं। मैं आज कहकर जाता हूं, आप मोदी जी का गारंटी सुन लो, कमल फूल की सरकार बनाओ, हम Rajasthan को दंगा मुक्त प्रदेश बनाएंगे। किसी की मजाल नहीं है किसी की मजाल नहीं है कृष्णा वाल्मीकि, रतन सोनी और कन्हैया लाल जैसी हत्याओं करने की किसी की मजाल नहीं। माताओं, भाइयों, बहनों, अब ढेर सारे लोग लाल कपड़ा पहनकर आए हैं। यहां तो आए तो आए, कोई दिक्कत नहीं है। गहलोत जी के सामने मत जाना। क्या इधर उधर देख रहे हो भाई, तूने ही पहना है। गहलोत जी के सामने मत जाना, गहलोत जी लाल कपड़े से भड़क जाते हैं, भड़क जाते हैं। क्यों भड़कते हैं मालूम है आपको? अरे जोर से बोलो, क्यों क्यों क्यों? क्या है लाल डायरी में? क्या है लाल डायरी में? करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार का हिसाब ये लाल डायरी में है, लाल डायरी में। गहलोत साहब, आप हम पर आरोप लगाते हो, मगर ये लाल डायरी तो आपके ही एमएलए ने रख दी, आपका कच्चा चिट्ठा खोल दिया। खनन विभाग में छियासठ हजार करोड़ का भ्रष्टाचार किया, जल जीवन मिशन में बीस हजार करोड़ का भ्रष्टाचार किया, खनन पट्टे देने में और एक हजार करोड़ का भ्रष्टाचार किया, उदय सागर झील में दो हजार करोड़ का घोटाला किया, प्रतापगढ़ में एक हजार करोड़ की खदान पांच करोड़ में बेच दी, सचिवालय में से दो करोड़ इकतीस लाख रुपया और एक किलो सोना सचिवालय में से मिलता है, और काली सिंह बांध में एक हजार करोड़ का घोटाला किया। भाई मेरे पास इतनी लंबी सूची है कि मैं पूरी पढ़ूंगा ना तो भागवत सप्ताह सात दिन की बिठानी पड़ेगी, मगर सूची खत्म नहीं होगी। मैं आपको कहने आया हूं, Rajasthan के लोगों की काले पसीने की कमाई गहलोत के चट्टे बट्टे खा रहे हैं। आप सहमत हो उससे? सहमत हो? ये Rajasthan को अशोक गहलोत ने कांग्रेस पार्टी का एटीएम बना दिया है। जब भी पैसा चाहिए गहलोत नाम का क्रेडिट के कार्ड एनकैश कर कर दिल्ली पैसा निकाल देता है। क्यों भाई, किसका पैसा है? किसका है? ये आप लोगों का पैसा है जो कांग्रेस के दरबार में भेंट चढ़ाया जाता है। ऐसी सरकार चलाओगे क्या?
चलाओगे क्या? माताओं, भाइयों, बहनों, अगर अगर ये पैसा, अगर ये पैसा सिंचाई में खर्च किया होता तो Rajasthan के हर खेत में आज यमुना और नर्मदा का पानी पहुंच गया होता। माताओं, भाइयों, बहनों, ये अशोक गहलोत की सरकार वादा खिलाफी की सरकार है। किसानों का 10 दिन में कर्ज माफ करना था, हुआ है भाई? जरा जोर से बोलो, हुआ है? उल्टा 20,000 किसानों की जमीन जब्त हो गई, कुर्क हो गई। हम आपको कहते हैं ये 20,000 किसान जिनकी जमीन कुर्क हुई है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनते ही 3 महीने में ये जमीन मुक्त कराने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार करे। युवाओं को बेकारी भत्ता देने का वादा किया था, इतने सारे खड़े हैं, आता है 3500 रुपया? आता है भैया? हम कहते हैं कि पारदर्शी तरीके से 2.5 लाख युवाओं को नौकरी देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। भाइयों और बहनों, मैं आपको बताने आया हूं कि ये अशोक गहलोत सरकार ने इतने पेपर लीक किए हैं, पूरे भारत में कभी भी इतने पेपर लीक नहीं हुए। 40 लाख Rajasthan के युवाओं का भविष्य एक कांग्रेस पार्टी ने बर्बाद कर दिया है। पैसा खर्च कर कर ट्यूशन रखा, रात को 3-3 बजे तक मेहनत की और भर्ती की परीक्षा निकली तो पेपर लीक कराकर एक गहलोत सरकार ने अपने चट्टों पट्टों को नौकरियां दे दी। मैं आप सबको कहना चाहता हूं, मेरे पास पूरी सूची है, मैं पढ़ता हूं। जब तक आप पेपर लीक बोलोगे तब तक पढ़ूंगा, साथ में बोलना पेपर लीक बोलोगे। देखिए, कांस्टेबल भर्ती का पेपर, हाईकोर्ट एलडीसी का पेपर, एसआई भर्ती का पेपर, चिकित्सा अधिकारी 2021 पेपर, सीएचओ भर्ती 2022 पेपर, लाइब्रेरियन भर्ती परीक्षा paper, JEN civil degree paper, रीट 2 paper, one रक्षक भर्ती 2020 पेपर, बिजली विभाग में टेक्निकी हेल्पर पेपर, द्वितीय श्रेणी के शिक्षक 2021 पेपर। अब यार मैं तो थक गया, आप नहीं थकते हो?
ऐसा सबक सिखाओ ये जादूगर को कि ये सब चीजें गायब करते हैं ना, इस बार वो जादूगर न रहे, Rajasthan की सरकार जादूगर बने और अशोक गहलोत सरकार गायब हो जाए। करोगे क्या? पक्का करोगे? मित्रों, मैं आज यहां आया हूं तब आपको बताता हूं, आप पास वाले गुजरात प्रदेश में चले जाइए, आपको सिंचाई भी मिलेगी, कानून और व्यवस्था भी मिलेगी, अच्छे रोड भी मिलेंगे। और ये गहलोत सरकार अब गारंटियां बांट रही, गारंटियां। अरे अशोक जी, आपकी ही गारंटी नहीं है तो आपकी गारंटी की क्या गारंटी? मान सकते हैं भाई? हमारे गुजरात में कहते हैं, जिसकी पीढ़ी उठ जाए ना उसका गारंटी कभी मत मानो। ये अशोक गहलोत उठी हुई पीढ़ी है, उठी हुई पीढ़ी है, इसकी गारंटी का कोई मतलब नहीं है। गारंटी तो मोदी गारंटी सच होती है। भाजपा ने मोदी गारंटी दिया है कि किसानों को अब तक 6000 रुपया मिलता है सालाना, हमारी सरकार बना दो, 6000 की जगह 12,000 रुपया किसानों को मिलेगा। देश भर में जितने भी दाम बढ़ने बढ़ने दो, Rajasthan की माताओं बहनों को 450 रुपये में गैस का सिलेंडर ये भाजपा सरकार देगी। 10 लाख तक गरीबों का सारा हेल्थ का खर्चा Bharatiya Janata Party की सरकार उठाएगी। और साथ साथ में ये छह हजार पांच हर गरीब को जो 5 किलो अनाज मिलता है, ये मोदी गारंटी है, वो 24 के बाद 29 तक 5 किलो अनाज मुफ्त में फिर से मिलना शुरू हो जाएगा। मोदी जी ने Rajasthan के विकास के लिए ढेर सारे काम करे। 10 साल में मनमोहन सिंह सोनिया सरकार ने Rajasthan के विकास के लिए 2 लाख करोड़ रुपया दिया। कितना? जोर से बोलो कितना? मोदी जी ने 9 साल में 8 करोड़ 70 लाख रुपया ग्रांट का दिया और 7 करोड़ रुपया की और 7 लाख करोड़ रुपया की अलग अलग योजनाएं दी। 2 लाख के सामने 15 लाख करोड़ रुपया Rajasthan के विकास के लिए दिया। माताओं भाइयों बहनों, अस्सी लाख किसानों को छह हजार रुपया दिया, सैतालीस लाख लोगों के घर में नल से जल पहुंचाया, एक करोड़ दस लाख लोगों को आयुष्मान भारत का बीमा दिया, छियासी लाख शौचालय बनाए, चार करोड़ बीस लाख लोगों को मुफ्त में अन्न दिया, अड़सठ लाख माताओं को गैस का सिलेंडर दिया। और Raniwara वालों सबको टीका लगा है ना दोनों? जरा जोर से बोलो, लगा है ना? चार आना भी देना पड़ा है, कॉफी पिलाकर टीका दिलाया ना मोदी जी ने। मोदी जी ने 200 करोड़ टीका लगाकर भारत को कोरोना से मुक्त करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने। मित्रों, मैं आज यहां आया हूं तब आप सभी को करबद्ध निवेदन करने आया हूं। आगे आइए, हमारे प्रत्याशी को प्रचंड बहुमत से जिताइए। आपका एक वोट, आपका एक वोट Rajasthan में तो सरकार बनाएगा, परंतु 2024 में मोदी जी को भी प्रधानमंत्री बनाएगा। बताओ, आप कमल के निशान पर बटन दबाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाओ और जोर से बोलो, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे।
हेलो, मैं अनुरोध कर रहा हूं भाजपा प्रत्याशी से कि आप पधारें।